अब क्या ही gerund क्या ही participle समझ नहीं आता, है ना। हमको पता है कि ये वर्ब का काम भी करते हैं, एडजेक्टिव का काम भी कर रहे होते हैं, नाउन का भी काम कर रहे होते हैं। और एक्चुअल में ये क्या है, ये वर्ब का एडवांस्ड रूल है। आइडेंटिफाई कैसे करेंगे क्वेश्चन में, कब जब जैसे कभी कभार आप कंफ्यूज हो जाते हो, मैम ये टू प्लस I N G क्यों जा रहा है, ये टू प्लस वी वन क्यों नहीं गया, है ना, यस और नो, टू टारगेट क्यों नहीं हुआ मैम, टू टारगेटिंग क्यों हो रहा है, ऐसा कभी नहीं होता है। ऐसा होता है ना, क्यों होता है ये क्वेश्चंस में प्रॉब्लम क्यों आती है, वहाँ gerund क्यों आ रहा है, participle को कैसे आइडेंटिफाई करोगे, कब पता चलेगा कि एडजेक्टिव का फॉर्म भी तो participle है, चाहे प्रेजेंट हो चाहे पास्ट हो। ऐसा बहुत सारा सवाल होता है आप लोगों के मन में और हर बार हम इतना डिटेल में नहीं जा सकते। तो आज की क्लासेस सुनना, ठीक है, जब मैं बोलूंगी स्क्रीनशॉट ले लो तो ले लेना, जब मैं बोलूंगी सुनना तो सुनना, बस थोड़ा सा सेशन है क्योंकि दो ही टॉपिक्स तो अपन कवर कर रहे हैं, बट बेसिक्स से। अब मैं आपको पहले सिखाती हूँ इसके बेसिक्स क्या होते हैं। आपको अपने सामने एक स्टेटमेंट दिख रहा है जहां पे लिखा है व्हाट इज अ gerund. सबसे पहला सवाल हम सबको पता है, a gerund is a PartsOfSpeech जो कि हमारे सेंटेंस में एक नाउन का काम कर रहा होता है। This is verb plus I N G, yes और नो, एवरीवन नोज इट, है ना। कैसे आइडेंटिफाई लेकिन कैसे करते हैं अपन इसको, एक बार मैं आपको चेक कराती हूँ। सारे स्टूडेंट्स एक बार सेंटेंस को देखो, यहाँ पर बहुत क्लियरली स्टेटेड है कि a gerund is a verb form वो जो कि v plus I N G होता है, which works as a noun in a sentence, which works as a noun in a sentence. अगर हम लिखते हैं I am swimming in the river, तो इसका मतलब यहां पर आपको क्या दिख रहा है कि I am the subject, am helping verb है और मैं क्या कर रही हूँ, स्विमिंग कर रही हूँ। ये वर्ब प्लस I N G है, राइट। लेकिन ये वर्ब मेरा वर्ब है, एक्शन, या फिर ही स्वैम इन द रिवर, ठीक है, जैसे हम कहते हैं ना ही स्वॉम इन द रिवर, वो रिवर में स्वॉम कर रहा है, यानी वो प-, या पास में कर रहा था, ये वर्ब है। लेकिन swimming is a good exercise, जब मैं बोलती हूँ कि swimming is a good exercise, तो यहां पर हमारे क्वेश्चन में ये जो वर्ड है स्विमिंग, ये किस चीज का काम कर रहा है हमारे सेंटेंस में, यही वर्ड हमारे क्वेश्चन में नाउन का काम कर रहा है। तो gerund एक ऐसा PartsOfSpeech होता है जो आईएनजी के साथ लेता है वर्ब को, लेकिन काम नाउन का होगा उसका फंक्शन में, इसके बिना सेंटेंस अधूरा होगा। एक बार सारे लोग, यस यस कृतिका, एक बार सारे लोग स्विमिंग वर्ड को अपने हैंड से आप लोग छुपा दो। अब देखो इज अ गुड एक्सरसाइज, आपका क्वेश्चन कितना इनकम्प्लीट है ना। सवाल है what is a good exercise ma'am, I said swimming. बिना स्विमिंग के सेंटेंस का कोई मीनिंग नहीं है, hence to give it a meaning you need it a noun.
आपको क्या चाहिए? एक नाउन सब्जेक्ट चाहिए, ठीक है। It can be a subject, an object, the object of a preposition और a subject complement. इसमें से बहुत सी चीजें आपको टेक्निकली नहीं पता, जो मैं क्लास के वक्त आपको समझाऊँगी। फिलहाल के लिए gerund क्या है ये तो हम समझ गए। अच्छा मैम ओके, ये तो क्लियर हो गया। तो फिर मैम gerund और participle को कैसे खोजा जाएगा? gerund एंड प्रेजेंट participle को पहले समझाऊँगी क्योंकि दोनों वर्ब प्लस आईएनजी होता है, ठीक है। बस इतना याद रखिएगा कि ये जो वर्ब प्लस आईएनजी है ये नाउन है, नाउन के जैसा काम करता है, और ये भी वर्ब प्लस आईएनजी है लेकिन ये एडजेक्टिव की तरह काम करता है। इसका एक एग्जाम्पल आप देख सकते हो। इसका एक एग्जाम्पल है डेवलपिंग नेशंस। डेवलपिंग नेशंस, यहाँ पे नेशन नाउन है ना अपन का, कैसा नेशन? डेवलपिंग नेशन, ये एडजेक्टिव का काम कर रहा है, ठीक है। Is it done? To swim is a good exercise, ये भी करेक्ट है सेजल, लेकिन यहाँ पे टू स्विम, यहाँ पर क्या हो जाएगा आपके क्वेश्चन में? वो वर्ब एक्शन है, ठीक है, वो वर्ब एक्शन है। Now use of gerund as a subject, जैसे स्विमिंग इज एन एक्सरसाइज या फिर drinking is injurious to health और स्मोकिंग कैन बी कैंसरस, ऐसे क्वेश्चंस में gerund हमारे सब्जेक्ट के जैसा दिख रहा था, है ना। कुछ एग्जाम्पल्स चेक करते हैं। मैं स्क्रीन से जा रही हूं, तुम लोगों को आज मैं कम दिखूँगी, ठीक है। ये देखो, इसको कैसे आइडेंटिफाई किया जा सकता है? Crying, what leads to swollen eyes? Crying. What is a winter sport? Snowboarding. What is a good exercise for your health? Swimming. What aids in the digestion of food? Chewing. What, uh, you know, dash late at night makes me happy. What makes me happy? Working makes me happy. Did you see the difference of asking the question using what? हाँ कि ना? हाँ कि ना? देखो कितना खूबसूरत है। अगर मैं पूछूँ ही इज क्राइंग, मैम वो क्या कर रहा है? अरे यार रो रहा है, ही इज क्राइंग, वर्ब हो गया। Crying leads to swollen eyes, क्योंकि अब what leads to swollen eyes, what is the subject? Sentence बड़ा इनकम्प्लीट है मैम, रोने से ना आँखें सूज जाती हैं। सी द ब्यूटी, ठीक है। अगर मैं आपसे बोलती हूँ he is doing snowboarding right now, ठीक है, लेकिन snowboarding is a winter sport. What is a winter sport? Snowboarding is a winter sport. यहाँ पे देखो कि उसको उसके बिना सेंटेंस अधूरा है, हम उसके बिना सेंटेंस का कोई मीनिंग नहीं दे सकते। आपको वो सब्जेक्ट की तरह यूज करना है क्योंकि उसी के बारे में पूरे सेंटेंस में बात हो रहा है। Did you see that? Did you see that? अब मैं आपको एक चीज दिखाती हूँ। ये तो था gerund को देखना, ये तो तब gerund को देख रहे हो आप जब ये सब्जेक्ट है, ये तो आसान है, है ना, अपन इसको तो आसानी से खोज सकते हैं। अब देखो यहाँ पे आता है कहानी में एक ट्विस्ट।
ठीक है, अब देखो gerund एज एन ऑब्जेक्ट भी एक बार देख लेते हैं सब लोग मिलकर। स्क्रीन को सारे लोग ध्यान से देखो। देखो रूपाली, हिमांशु, श्रेया, ठीक है, आपको ये एज अ सब्जेक्ट दिखना तो बहुत आसान है। Object, ready to see this? Let's see. I enjoy what? Working in education sector. Okay, now मैंने आपको एक ट्रिक और सिखाई थी कि व्हाट एंड हुम से हम क्वेश्चन में क्या खोज सकते हैं, ऑब्जेक्ट। तो कभी अगर आपको लगे आई एंजॉय वर्किंग, तो ये वर्ब नहीं है, ये gerund का काम कर रहा है, because I enjoy what in the education system और द सेक्टर। मोस्टली व्हाट का आंसर gerund को खोजता है। You should not mind what here, you should not mind playing. Imagine winning the lottery, imagining what? Winning the lottery. All my fri-, friends enjoyed what? Watching, or maybe swimming, or maybe dancing. My brother stopped what? Smoking. एक हिंट ले लो या एक ट्रिक समझ लो। मोस्टली gerund को आप सब्जेक्ट एंड ऑब्जेक्ट दोनों ही केसेस में व्हाट या हुम के साथ आइडेंटिफाई कर सकते हो। Now in this case हम हुम नहीं ले सकते क्योंकि ये वर्ब प्लस आईएनजी है, तो ये पर्सन तो बन नहीं सकता। इन दैट कॉन्टेक्स्ट हम इसे हमेशा व्हाट के सेंस में खोजते हैं। क्या ये आप लोगों को क्लियर है सारे स्टूडेंट्स? तुम लोगों को gerund के बारे में बहुत प्यारा सा रूल समझ में आया कि gerund मैम हमारे सब्जेक्ट का, हमारे सेंटेंस में सब्जेक्ट भी कर सकता है काम और ऑब्जेक्ट भी काम कर सकता है। देखो ये अभी याद रहेगा, फ्रेशली पढ़ रहे हो ना, अभी याद रहेगा, लेकिन बाद में रिवाइज करना पड़ेगा। अगर चाहते हो तो मैं इसी सेम क्लास को संडे क्या इसको प्रीमियर कर दूं तो वाईटी से तुम डाउनलोड कर पाओगे। तो क्या होगा, तुम्हारे पास ये क्लास मिल जाएगी तुम्हें हमेशा के लिए। याद रखना, gerund को कभी भी खोजने के लिए इसे सब्जेक्ट एंड ऑब्जेक्ट दोनों ट्रीट कर सकते हो और इसे आसानी से खोजने का तरीका है, आप इसमें व्हाट खोज लीजिए। Is that clear? Perfect. चलो आगे चलते हैं। gerund को कई बार हम ऑब्जेक्ट ऑफ प्रेपोजिशन भी खोजते हैं। हम्म, ऑब्जेक्ट ऑफ प्रेपोजिशन, ओके, ये क्या है मैम? जब भी आपको प्रेपोजिशन के बगल में व्हाट दिखे, जैसे ऑन हो गया है ना, ऑन टू हो गया, आ, आप बोल सकते हो कि यहाँ पे बिटवीन हो गया, या फिर आप बोल सकते हो जैसे कोई भी प्रेपोजिशनल वर्ड इन हो गया, ऑन हो गया, जो प्रेपोजिशन के बाद में अगर व्हाट का आंसर दिखता है ना, यानी ऑब्जेक्ट, तो वो भी gerund है। ही इंसिस्टेड, जैसे ये हमेशा आईएनजी लेते हैं, I insisted my students on watching the class regularly, है ना, in doing this, on doing that, on के साथ, यानी जब प्रेपोजिशन के पास आपको व्हाट दिखे। अब तुम क्वेश्चन का आंसर दो ना, I insisted on what, I insisted on what, on giving me a ride to a railway station. Have a look on other sentences as well.
हाँ नीति, ये कर दूँगी, बहुत आसान है ये तो। बाकी प्लीज आप लोग एक बार इसको देख लो, एक बार सारे लोग खुद से पढ़िए। I am going to improve my health by what? By what? By running. देखो यहाँ पे प्रेपोजिशन प्लस व्हाट, या फिर इसको आप ऑब्जेक्ट ऑफ प्रेपोजिशन ट्रीट कर लो। He is against, against preposition है ना, देखो against marrying her. After sneezing, when after sneezing, वैसे ये भी प्रेपोजिशन की तरह यूज होता है। I always get the hiccups, मुझे हिचकी आती है। ऐसे केसेस में इसको खोजना बहुत आसान है। देखो अभी तुमसे पहचान रहे हो gerund, क्योंकि तुमको क्या लगता था कि ये तो वर्ब है, तुम्हें क्या लगता था ये तो वर्ब है। कई ऐसे हमारे पास प्रेपोजिशंस होते हैं जिनके साथ भी हम gerund का यूज कर सकते हैं, उस समय वो उसका ऑब्जेक्ट होता है, इसीलिए इसको कहा जाता है ऑब्जेक्ट ऑफ प्रेपोजिशन। कोई डाउट नहीं है किसी को? हाँ, किसी को कोई डाउट नहीं है ना? अब देखो एक चीज और, अब देखो एक और मजेदार चीज, ये तो आसान था। तो मैम gerund को तो कई बार हम सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, नॉट सब्जेक्ट, सुनना, हम इसे सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट की तरह भी ट्रीट करते हैं। वो कैसे पॉसिबल है मैम? देखो, gerunds can be acting as a subject complement after the linking verb be. वहाँ पर ये हमेशा be के बाद में यूज किया जाएगा। आ, Shreya, gerund is a part of verb जो आईएनजी लेता है बट एक्ट नाउन के जैसा करता है। खोजने के लिए व्हाट का आंसर सेंटेंस में ले सकती हो, ये ट्रिक है। ये बी के साथ आएगा, linking verb be, be form of verbs, ठीक है। Let's have a look on some examples, clarity मिल जाएगा। My main responsibility here is operating. सबसे पहले आप बच्चे मुझे ये बताओ कि लिंकिंग फॉर्म ऑफ वर्ब्स किस किस को पता है? बी फॉर्म ऑफ वर्ब्स क्या क्या होते हैं बेटा? It is is, am, are, was, were, being. याद है ना आप लोगों को? ये सब हमारे बी फॉर्म ऑफ वर्ब्स होते हैं। So it is my respons-, my responsibility here is what? Operating. The best thing in life is what? Spreading. My favorite thing about Japan is what? Eating. I, what I really like is what? Listening to music. Is that clear? Is that clear? नहीं, has have had नहीं जाता. Has have had had form of verb है बेटा, ध्यान से देखो, यानी कि हम यू नो किसी भी बी फॉर्म ऑफ वर्ब के साथ, यानी इज हो गया, एम हो गया, आर हो गया, के साथ भी gerund को यूज करते हैं। इट्स नॉट अ participle, इसीलिए इसको हम कहते हैं subject complement. Is that clear? Is M R B correct है? करेक्ट है, करेक्ट है झुम्पा।
हो गया। यहाँ तक किसी को कोई भी प्रॉब्लम है, ये लिंकिंग वर्ब्स का काम करते हैं ना, यहाँ तक प्रॉब्लम है तो तुमको अब ये पता है कि अच्छा मैम अब समझ में आया कि मैं व्हाट के साथ एक gerund को एज अ सब्जेक्ट आइडेंटिफाई कर सकता हूँ, ऑब्जेक्ट कर सकता हूँ, प्रेपोजिशन के साथ gerund जा सकता है और बी फॉर्म ऑफ वर्ब्स के साथ भी। You need a revision kind of, या ठीक है, क्लैरिटी है सभी को। चलो let us proceed further. Next, next gerund and participle में मैम gerund इज अंडरस्टूड, हाँ कि ना? Gerund is understood, yes और नो? हाँ, थोड़ा सा स्टक हुआ था, थोड़ा सा हुआ था, it will be fine guys, guys, guys. हाँ जी Shreya, I know, I think this is clear, है ना, सबको क्लैरिटी है कि ma'am what is a gerund, right? Now we need an answer for a present participle. Ma'am आपने बोला it acts as an adjective. एक बार आप सब लोग इसके डायरेक्शन को रीड करो तो इसके एग्जाम्पल को, मतलब इसके डेफिनेशन को, I will come to this. Sushma इसको देखो, it is use in the continuous tense, मतलब ये भी वर्ब प्लस आईएनजी है, और as an adjective describing a noun that is currently taking place. ये उन नाउन्स को डिस्क्राइब करता है जो इस समय करेंटली हो रहे हैं। आइए कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। हम प्रेजेंट participle को कॉन्टिन्यूअस सेंटेंसेस में कैसे यूज कर सकते हैं। तुम्हारे सामने मैंने अभी स्टार्टिंग में एक एग्जाम्पल दिया था कि this is a developing country, this is a developing country. बेटा एक बात बताओ, ये कंट्री डेवलप हो तो नहीं गई, ये अभी भी चल रही है। देखो ये कॉन्टिन्यूअस सेंटेंस है, देखा आप लोगों ने, ये क्या है, ये हमारे क्वेश्चन का कॉन्टिन्यूअस सेंटेंस ही तो है, राइट? जैसे कि अगर आपको मैं आसान भाषा में इसे समझाऊं तो इसके कुछ एग्जाम्पल्स चेक करते हैं। इसे देखिए, यू आर स्टडिंग आईएनजी, लेकिन ये वर्ब का काम कर रहा है। What are you doing, you are studying में यहाँ पर आर के बाद स्टडिंग gerund नहीं है, क्यों? क्योंकि ये मेरा एक्शन बता रहा है, इसीलिए हम इसको कैसे यूज कर सकते हैं, कॉन्टिन्यूअस एक्शन के लिए। The athlete had been snowboarding since morning. देखो जब आपने बोला snowboarding is a good exercise तो अलग बात था, लेकिन ये जो एथलीट है ये सुबह से एक्शन परफॉर्म कर रहा है और उसका एक्शन क्या इन्वॉल्व करता है, स्नोबोर्डिंग। ये वर्ब हो गया एडजेक्टिव के जैसा। Boys will be playing outside. देखो ये जब भी कोई कॉन्टिन्यूअस एक्शन को रेफर करना होता है वो प्रेजेंट participle होता है। Things may be moving in an orderly fashion.
What were they doing? They were crossing the forest. Action, जहां पर एक्शन इन्वॉल्व हो जाए, नाउन नहीं, नाउन नहीं, वर्ब, जहां पे भी कॉन्टिन्यूअस एक्शन इन्वॉल्व हो जाए वो प्रेजेंट participle होता है। Is that clear? जी हाँ हिमांशु, बिल्कुल वैसे ही जैसे वो दौड़ रहा है, वो खेल रहा है, बिल्कुल इसी कॉन्टेक्स्ट में। We are StudyEnglish, very nice Amina, बिल्कुल समझ गई। कोई भी एक्शन जो कॉन्टिन्यूअस एक्शन रेफर करता है उसको हम प्रेजेंट participle बोलते हैं। ये और अभी अभी आपको क्लियर हो जाएगा कैसे। इधर देखो, कई बार हम इसे एडजेक्टिव का भी यूज करते हुए देखते हैं ना, तो ये तो बहुत आसान था खोजना, इसमें सिर्फ ये नाउन के पहले दिखता है। लेक्चर क्या है आपके क्वेश्चन का? लेक्चर क्या है? नाउन है। कैसा lecture? Interesting lecture. You must attend this interesting lecture. The children crying and exhausted. Children क्या है? रो रहे हैं और एग्जॉस्टेड भी हैं, ये एडजेक्टिव का काम कर रहा है। शाउटिंग चिल्ड्रन, चिल्ड्रन नाउन, कैसे बच्चे? चिल्लाते हुए बच्चे। What an amazing view, कैसा view? Amazing view, adjective. What kind of a parrot? Parrot noun, कैसी पैरट? टॉकिंग पैरट। ये तो खोजना बहुत आसान होता है, मैं क्यों बता रही हूँ आपको ये। हाँ, जैसे we are playing games, Himanshu, बिल्कुल ये हमारे क्वेश्चन में कॉन्टिन्यूअस वर्ब का काम कर रहा है। देखो as an adjective present participle खोजना कोई बहुत बड़ा डिफिकल्ट काम नहीं है, क्योंकि वो नाउन के पहले ही दिखेगा आपको। जैसे मैंने बोला developing country, broken tree, tree कैसी है? टूटी हुई है, ब्रोकन ट्री। ब्रोकन हैंड्स, कैसे हैंड है? ब्रोकन हैंड्स हैं, है ना। सो कुकिंग मदर, मदर क्या कर रही है? कुक कर रही है, यस और नो। ये तो हमारे क्वेश्चन में बहुत आसानी से मिल जाते हैं, but cooking is a difficult task. Gerund, subject, subject, did you see that, right? This is how we refer to pa- present participles and gerunds. So these are the basic differences. Has been choking since 2013. <laughs> Ah, kind of. ये तुम लोगों ने इंडिया की हार को दिल पे ले लिया है। I'm pretty sure children that this is sorted. Yes or no? Stuck हो रहा है, stuck हो रहा है. अभी ठीक है, अभी ठीक है, अभी ठीक है. या थोड़ा सा अभी ठीक है. हम्म, yes ma'am. Attend this Yashi ma'am session must, no, YP ma'am session must be attended for it is an interesting lecture. ऐसे बोल श्रेया, ठीक है।
क्या करें मैम, हार सहन नहीं हुई। कोई ना, तुम ये क्वेश्चन समझ गए। अब आओ आगे। gerund और participle के कुछ स्पेशल केसेस भी होते हैं और उसको हम कहते हैं डैंगलिंग participle. सुना है पहली बार? सुनो, आप थोड़ा हाई तौबा मत करना, सुनना, ये पहली बार आप पढ़ रहे हो। डैंगलिंग participle, डैंगलिंग मतलब कोई ऐसी चीज होती है जो नॉर्मली लटकती रहती है, बट डैंगलिंग participle क्या होता है? They are not placed next to the nouns they modify, causing great confusion. Dangling participles बहुत कंफ्यूजिंग participle होते हैं, राइट? बट क्योंकि इनके साथ का दिक्कत क्या होता है, नॉर्मली participle इसलिए खोजा जा सकता है क्योंकि एडजेक्टिव है तो नाउन के पास होता है, बट ये नाउन के पास नहीं होता। देखो जैसे कि traveling to Australia the weather got colder and colder, right? Strictly speaking इस सेंटेंस में वेदर सब्जेक्ट है। What got colder? You said traveling, you said weather. अब आपने एक चीज नोटिस करी, सारे बच्चों ने एक चीज नोटिस करी इस क्वेश्चन में। अभी ठीक है Priyanshu, so sorry, so sorry, आ जाओ। यहाँ क्या बोला जा रहा है? अच्छा सुनो, तुम लोग इस क्वेश्चन में मेरे को सब्जेक्ट खोज के बताओ। Travelling Australia, travelling to Australia, the weather got colder and colder. अब सवाल ये है कि what got colder? The weather. आपके क्वेश्चन का सब्जेक्ट यहाँ पे वेदर है, है ना? लेकिन यू आर ट्रैवल ऑस्ट्रेलिया जाते वक्त, यहाँ पर ये participle है और ये देखो आपका कॉन्टिन्यूअस participle है। देखो इसमें हम लोगों को स्टार्टिंग में लगेगा कि अरे ma'am smoking is injurious to health में स्मोकिंग पहले बैठा था तो सब्जेक्ट था। ना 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 ना, क्या है इंजूरियस हेल्थ के लिए स्मोकिंग? लेकिन वेदर कहाँ का बिगड़ा? हम ट्रैवल जब कर रहे थे तब वेदर सब्जेक्ट था, तो सब्जेक्ट तो हमारे क्वेश्चन में खैर यहाँ ना gerund ना participle है भैया, वेदर नाउन है। लेकिन यहाँ पे ट्रैवलिंग फिर क्या है? वो क्या हम उसको gerund बना देंगे? नहीं, gerund तो सब्जेक्ट होता ना, gerund तो सब्जेक्ट होता ना। हमारे क्वेश्चन का आंसर होगा travelling. Travelling is a participle. अब देखो इसका एक्सप्लेनेशन बहुत प्यारा है। Strictly speaking, this sentence means that it is the weather that is traveling to Australia, which obviously isn't what the, uh, writer has intended to say. The sentence to, needs to be reworked. इस सेंटेंस को कैसे लिखा जा सकता था? ये एक बहुत ही डिफिकल्ट तरीका था। While I was traveling to Australia, the weather got colder and colder. ये ज्यादा अच्छा तरीका है सेंटेंस को लिखने का, है ना? Traveling to Australia, the weather got colder and colder. ये मोस्टली हम ग्रामेटिकल सेंस में नहीं देखते क्योंकि ये सेंटेंस का मीनिंग थोड़ा सा अजीब सा दिखता है, इसीलिए बेहतर होगा हम लिखेंगे while I was traveling to Australia. कब ऑस्ट्रेलिया ट्रैवल कर रहे थे यार? जिस समय मैं जा रहा था उस समय वेदर ठंडे से ठंडा होता चला गया। ये राइट तरीका है लिखने का और ये होता है हमारा एडवांस्ड तरीका लिखने का, which doesn't make sense. Next we have special usage of present participle. Now how to identify these, let's have a look, uh, let's see these.
Looking around the garden, dandelions sprouted in every corner. ठीक है, उसी तरीके से looking around the garden I found dandelions sprouted. आपके गार्डन में देखने से डैंडेलियन स्प्राउट नहीं करे। I found, I am the subject, I found the dandelions और ये participle है। यहाँ पे आपने क्या देखा? डैंडेलियंस को देखा, ये तुम्हारे क्वेश्चन का नाउन है। The dandelion sprouted in every corner. आपके गार्डन में देखते ही डैंडेलियंस खिलने लगे, ये मूवी नहीं है बेटा, I found, आपको कुछ घुसाना पड़ेगा। Coming out of the market the bananas fell on the pavement. The banana अपने आप, जैसे ही आप मार्केट से बाहर आए, बनाना अपने आप आपके थैले से गिर गए। ये क्या होता है भाई? Coming out of the market I drop the bananas on the pavement, ये ज्यादा बेहतर है। समझ में आया? gerund डिफरेंस एक बार फिर से बोलिए झुम्पा। देखो वो तो नाउन है ना तुम्हारे क्वेश्चन का बेटा झुम्पा, gerund, लेकिन participle कॉन्टिन्यूअस एक्शन है, ठीक है, वो कॉन्टिन्यूअस एक्शन है, वो उस समय चल रहा एक्शन को रेफर करता है, समझे? Coming out of the market the bananas fell, no I drop the bananas. So the second one is correct, the first one is wrong, the second one is correct, the first one is wrong. ये हमारे स्पेशल यूजेजेस होते हैं प्रेजेंट participle के, जो नजरअंदाज कर दिए जाते हैं। इतना हमें आता ही नहीं तो हम पढ़ते ही नहीं। अंडरस्टूड है? अब देखो, अब आप कैसे इनको खोज सकते हो। I have running shoes, यहाँ पे तुम्हारे पास जूते दौड़ने वाले हैं, gerund. I saw a running dog, ये रनिंग शूज इसलिए हैं क्योंकि रनिंग शूज यहाँ पे कंपाउंड नाउन की तरह काम कर रहा है। लेकिन I saw a running dog, ये डॉग क्या कर रहा था? दौड़ रहा था, ये है उसका एक्शन, ठीक है, ये है उसका continuous action. There is a sleeping pill, ये पिल एक्चुअली तुम्हें सुला देगी, यही सब्जेक्ट है इसका। I saw a sleeping child, ये बच्चा सो रहा है, कैसा सो बच्चा? स्लीपिंग बच्चा। He is in a waiting room, there is a waiting train. ये दो अलग-अलग चीजें होती हैं। ये पर्टिकुलरली वेटिंग रूम में बैठा है, इसका मतलब ये मेरे क्वेश्चन का gerund है। वेटिंग रूम तो यहाँ पे नाम है ना, लेकिन कैसी ट्रेन? वेटिंग, वो ट्रेन वेट कर रही है तो वेटिंग ट्रेन। इस तरीके से आप आइडेंटिफाई कर सकते हो। बेसिक डिफरेंस ये होता है कि ये हमारे क्वेश्चन में वर्ब आईएनजी फॉर्म में लेगा, लेकिन नाउन के जैसा। देखो ये सब नाउन है, ये जितने नाम है, रनिंग शूज हमारे होते हैं ना, एडिडास पूमा के running shoes, sleeping pills, waiting room, walking stick, painting machine, ये कंपाउंड नाउन दिख रहे हैं आपको सारे के सारे। इनके बिना मतलब ये पर्टिकुलरली दौड़ने के लिए जूते बने हैं, ये सुलाने के लिए पिल बनी है, ये वेट करने के लिए कमरा है, ये तो कंपाउंड नाउन है, नाउन प्लस नाउन। कई बार वर्ब प्लस नाउन भी कंपाउंड नाउन होता है।
ठीक है, समझ आ गया? ऑन टू का कॉन्सेप्ट अमित ये था, देखो जैसे मान लो ये पेवमेंट है ना, जैसे ये रास्ता है, दिस इज अ रोड, ठीक है अमित, और ये पेवमेंट है जहाँ पे लोग चलते हैं। तुम आराम से इस पे चल रहे थे, तुम्हें बहुत सारी गाड़ियाँ आती दिखी और तुमने तुरंत अपना मोशन चेंज करके यहाँ पे चलने स्टार्ट कर गए। जब आप चलते चलते या कुछ करते करते अपने मोशन को चेंज कर देते हो, उसको हम कहते हैं आपका ऑन टू। समझ आया? और participle क्या होता है? ये भी एक आईएनजी फॉर्म ऑफ वर्ब है, लेकिन this verb acts as an adjective in our question. और कुछ बेसिक डिफरेंस, gerund आपके क्वेश्चन का सब्जेक्ट हो सकता है, ऑब्जेक्ट हो सकता है, object of a preposition, object of a possessive adjective और सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट हो सकता है। जबकि this participle does not have any type, it is only ING. Present participle के टाइप्स नहीं होते। participle के तो तीन टाइप होते हैं, पास्ट, प्रेजेंट और परफेक्ट। ठीक है, gerund फंक्शन कैसे करता है? As a noun, singing is my passion, I love singing, Seema is confident of singing, ये सब होते हैं फंक्शंस। लेकिन अगर यही प्रेजेंट participle के लिए होता तो he is dancing, what is he doing? Dancing, verb. I love dancing dolls, ये एडजेक्टिव है क्योंकि डॉल नाउन है, कैसी डॉल? Dancing doll. यहाँ पे ये एडजेक्टिव का काम करता है हमारे सेंटेंस में या फिर एक्शन वर्ब का। gerund हमारे क्वेश्चन में फॉलोइंग प्लेसेस ले सकता है बिफोर द मेन वर्ब। वैसे ये मत पढ़ना, ये बहुत ही कंफ्यूजिंग है क्योंकि ये भी जैसे ये नॉर्मली मेन वर्ब के पहले आता है, प्रेजेंट participle इसमें थोड़ा कंफ्यूजिंग करेगा। So I just want you people to skip this section, इसको पूरा पूरा मत देखना बेटा, इस पर आओ आप लोग। हाँ, पोजिशन में काम कर सकते हो, जैसे बिफोर द मेन वर्ब, जैसे what is fun, swimming is fun, I love swimming, यहाँ लव मेन वर्ब है तुम्हारा और स्विमिंग यहाँ पर क्या है आपके क्वेश्चन का एक्शन वर्ब। ठीक है, he is passionate about about swimming, यहाँ पे देखो प्रेपोजिशन के बाद आ रहा है, right. Your swimming is amazing, what is amazing, ये पॉजेसिव एडजेक्टिव है। द माय पैशन इज सिंगिंग, ये क्या है आफ्टर द मेन वर्ब। जब मेन वर्ब के बाद में मोस्टली हम जेरेंड्स को देखते हैं, लेकिन participle का सीन क्या होता है, देखो it was a disheartening movie, movie noun है, कैसी movie, disheartening movie. Look at the speeding train, यहाँ पे स्पीडिंग ट्रेन इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि normally train are not speeding. जैसे आप लोग कंफ्यूज मत होना कि रनिंग शूज थे। स्पीडिंग ट्रेन में ट्रेन एडजेक्टिव है, ट्रेन क्या कर रही है, दौड़ रही है, ये कॉन्टिन्यूअस वर्ब है। द मूवी वाज बोरिंग, ये एडजेक्टिव है, ये तो क्वालिटी ही बता दिया मूवी का। He is disturbing the class, ये क्या है, ये कॉन्टिन्यूअस एक्शन है। बस आपको ना इतना आइडेंटिफाई करना है कि तुम अगर participle खोज गए तो gerund मिल जाएगा, क्योंकि participle ज्यादा आसान है खोजना। कई बार ये आपको सेंटेंस में एडजेक्टिव का काम करते हुए दिखेगा, कई बार ये एक्शन वर्ब का काम करेगा। ठीक है, तो हम उसको यूज कर सकते हैं।
वो participle के जैसा काम करेगा। मैं अभी आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछूँगी कि आपको क्लैरिटी मिलती है कि नहीं। इस क्वेश्चन में आप मुझे बता पाओगे क्या बेटा कि walking in the forest was a good experience में वॉकिंग क्या है? Is it a noun? Is it a verb? Is it an adjective? Or is it a dangling participle? Why is it so hard? What is, what is, like, what experience was a good experience? What is injurious to health? What is good for exercise? भैया वॉकिंग, स्विमिंग, स्मोकिंग, यही सब होगा ना, ठीक है। डैंगलिंग वो बताए जो नाउन के बगल में नहीं होता, वो दूर होता है नाउन से कहीं पे, ठीक है, उसको आइडेंटिफाई करना पड़ता है। हिमांशु, ये नाउन था तुम्हारे क्वेश्चन का बेटा। This is a noun, this is a gerund. What in the forest was a good experience? Walking in the forest was a good experience. Next, what an amazing episode, I want to watch it again. बच्चा एपिसोड नाउन है ना, अब नाउन इस, इस, इसकी क्वालिटी क्या है, कैसा था एपिसोड यार, क्वालिटी बताओ, क्वालिटी कौन सा वर्ड होता है? एडजेक्टिव। देखो ये नाउन तो हो ही नहीं सकता था, वर्ब तो हो ही नहीं सकता। अमेजिंग वर्ब होगा, अमेजिंग क्वालिटी है रे दादा, जहर खा के कहीं पे निमट लो बेटा, अमेजिंग क्वालिटी है, है ना। तो ये मेरे क्वेश्चन का एडजेक्टिव हुआ, इट्स नॉट अ participle बच्चा, it has to be an adjective. Next question is number 3, what is the answer here? कर लिया आप लोगों ने इसको आंसर, चलो ये एडजेक्टिव है Shreya. You are doing what? You are preparing, you are preparing for a long time. बेटा तुम मुझे एक बात बताओ, ये क्या है? ये एक्शन कर रहे हो ना तुम, ये कॉन्टिन्यूअस एक्शन है ना, हाँ या ना? ये कॉन्टिन्यूअस एक्शन है ना? यस झुम्पा, करेक्ट है। कैसे तुम लोग, तुम लोग डैंगलिंग participle सोचा क्या? I have been preparing for a long time, हाँ, and I want to now take some rest. तुम्हारा एक्शन अभी चल रहा है, कॉन्टिन्यूअस एक्शन। मैं लंबे समय से प्रिपेयर कर रहा हूँ, now I want to take some rest. अभी ये का एक्शन है बेटा। कम ऑन चिल्ड्रन, नाउन तो हो ही नहीं सकता, वर्ब होगा, एडजेक्टिव पॉसिबल ही नहीं है, डैंगलिंग participle होगा नहीं, तो आंसर क्या बचा? It has to be the verb. Number 4, running has proven health benefits. What is that? Of course, what has proved health benefits? Running, यहाँ पे रनिंग आपके क्वेश्चन का सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट है यानी नाउन का काम कर रहा है भाई, नाउन का काम कर रहा है तो ना एडजेक्टिव होगा, ना वर्ब होगा, ना डैंगलिंग participle, एडवर्ब तो बिल्कुल भी नहीं। हमारे क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे ए होगा। Number 5, I smell the oysters coming down the stairs for dinner. They were coming down the stairs. What is that? ये लोग अभी भी आंसर इसमें लिख रहे हैं क्या चैट बॉक्स में?
Is it done? I smelled the oysters coming down the stairs for dinner. What is that? A participle. Yes. What is it? देखो, the oysters were coming down, continuous action. Continuous action. They were coming down the stairs for dinner. Continuous action. Participle, beta, participle. Number 6. Many of his drawings are based on setting sun. A setting sun. कैसा sun? Setting sun. बहुत इजी क्वेश्चन था ये वाला बच्चा। सुनो, देखो एक बात बताओ, ये एडवर्ब तो है नहीं, ये नाउन भी नहीं है, है ना। सेटिंग सन क्या होता है? एक्चुअली सेटिंग सन में सन नाउन है और वो डूबते हुए सूरज की फोटो बना रहा है, उगते हुए नहीं, राइजिंग सन नहीं, सेटिंग सन। तो सेटिंग सन यहाँ पे एडजेक्टिव हो गया ना, क्योंकि राइजिंग भी हो सकता था। तो बेटा आपके क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे क्या होगा? It has to be an adjective. Yes और no? Number 7, would you mind watching my seat for a while while I go to the ma-, bathroom? What does that mean? Would you mind watching? इसमें सब्जेक्ट क्या है? क्या आप चाहते हो वो तुम्हारी सीट देखे, है ना? हाँ, एक्शन वर्ब होता तो, लेकिन ये तो कॉन्टिन्यूअस एक्शन है ना, तो कॉन्टिन्यूअस एक्शन में अपन इसके लिए यूज करते हैं बेटा mostly it's a present participle. Would you mind watching my seat? Watching, would you mind doing what? आप चाहते हो कि जब आप जाओ वो आपकी सीट देखे, देखे, देख लेना यार मैं जा रही हूँ वॉशरूम, तो तुम्हारा वॉशरूम जाना नहीं इंपॉर्टेंट है, तुम्हारा, तुम चाहते हो वो देखे तुम्हारी सीट, तो वॉचिंग इज अ नाउन ना बेटा, ये तो तुम्हारा gerund हो गया, सब्जेक्ट है ना। क्या सब्जेक्ट है? तुम, क्या तुम बुरा तो नहीं मानोगी मैं वॉशरूम जा रहा हूं तो मेरी सीट देख लो, तुम चाहते हो तो देखे तुम्हारी सीट, तो आंसर क्या हुआ? वही सब्जेक्ट हो गया, it has to be the noun. Next question, they are planning on arriving at mid day. इसमें तो आंसर खोजना ही नहीं है। प्रेपोजिशन, प्रेपोजिशन के बाद क्या होता है? प्रेपोजिशन के बाद क्या होता है? participle ही एडजेक्टिव है राहुल, participle ही एडजेक्टिव है। एडजेक्टिव्स, participle एडजेक्टिव का ही तो काम कर रहा है, कोई डिफरेंस क्या है उसमें? ऑन के बाद क्या आता है? कैसे ये वाला आंसर गलत हो रहा है भाई? कैसे ये वाला आंसर गलत हो रहा है? आई एम फोर्सिंग यू, या फिर आप बोल सकते हैं I intended on doing more questions. Gerund, अभी तो बताए प्रेपोजिशन के बाद व्हाट अगर आ गया तो gerund है ना। रिवीजन चाहिए तुम लोगों को, भयंकर रिवीजन चाहिए बेटा, बेटा इसे नहीं चलेगा, आंसर ए होगा।
वहाँ दोनों ऑप्शन था। अच्छा ऐसा है क्या? सॉरी सॉरी सॉरी, ध्यान नहीं दिया होगा तब मैंने। क्लियर है आप लोगों का? बिल्कुल क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आओ। This is number 9। Oozing slowly across the floor, Marvin washed the salad dressing. What is the answer? Oozing slowly across the floor. देखो यहाँ सब्जेक्ट क्या है, मार्विन जो है ये सब्जेक्ट है आपके क्वेश्चन का, he is watching the salad dressing. तो यहाँ पे वॉच आपके क्वेश्चन का सब्जेक्ट है, तो फिर मैम ऊजिंग क्या है? Marvin washed the salad dress, dressing oozing across slowly across the floor. Slowly यहाँ पे एडवर्ब है, ठीक है, एडवर्ब है। अक्रॉस यहाँ पे प्रेपोजिशन है बेटा। द फ्लोर यहाँ पे नाउन है बेटा, ठीक है। अब यार नाउन तो जा नहीं सकता था क्योंकि एडवर्ब को क्वालिफाई कर नहीं सकता, एडजेक्टिव ये है नहीं क्योंकि ये कोई सी नाउन को क्वालिफाई नहीं कर रहा, वर्ब ये है नहीं, इट, इट्स अ डैंगलिंग participle, दूर का participle, इट्स अ डैंगलिंग participle. Marvin wash the salad dressing is the subject. Marvin देख रहा है सैलेड ड्रेसिंग, लेकिन वो ऊज भी कर रहा है, उसकी आँख भी लग रही है। That's not the subject. His watching the salad dressing is the subject. Oozing is a dangling participle here. That's all.